हेलो एवरीवन, तो फिर कैसे हो सारे स्टूडेंट्स। तो यार फाइनली फाइनली Round 4 का सीट अलॉटमेंट भी आ चुका है और आज हमारी 28 तारीख रहने वाली है। ये सीट अलॉटमेंट आने के बाद जाकर के जो UPTU वाले बच्चे हैं उनके दिमाग में कंफ्यूजन चल रही हैं कि भैया आगे का क्या नेक्स्ट प्रोसेस हमें करना होगा। तो इस वीडियो में हम सारे बच्चों के लिए बात करेंगे जिनको सीट अभी तक नहीं मिली या जिनका अपग्रेड हुआ है, जिनका अपग्रेड नहीं हुआ है, मतलब उन्हें आगे करना क्या है, कब Physical Reporting करनी है, कब डॉक्यूमेंट हमें मांगा जाएगा, हर एक चीज के बारे में आप इस वीडियो में देखोगे तो सब कुछ पता चल जाएगा। तो इसलिए अब ज्यादा बात नहीं करते हैं, तो फिर चलो यार। तो देखो बच्चों, हम स्टार्ट करें बात करने से। देखो, अगर आपको पहली बार सीट मिली है, ठीक है, अगर आपको पहली बार सीट मिली है तो आपको जाकर के पैसे पेमेंट करने पड़ेंगे, ठीक है। अगर फर्स्ट टाइम सीट मिलती है तो आपको पैसे पे करना पड़ता है, जो कि आपको twenty thousand for the general, EWS, OBC वाले बच्चों को बीस हजार रुपए सीट एक्सेप्टेंस फी पे करनी पड़ती है। और जो दूसरे बच्चे एससी एसटी वाले, उनको अगर पहली बार सीट मिली है तो आपको बस बारह हजार रुपए पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये समझ आ गया आपको। सेकंड, ऐसे बच्चे आते हैं जिनका जो है, जो Round 3 में जो वाला सीट था वही सीट अभी भी सेम टू सेम है, तो अब जाकर के आपको क्या है कि आपका फ्रीज हो चुका है, ठीक है, ऑटो फ्रीज हो चुका है, अब कुछ अपग्रेड नहीं होगा, ठीक है। अगर आपको प्राइवेट मिला है तो फिर आपका आगे कोई राउंड के लिए भी आप एलिजिबल नहीं हो, लेकिन अगर गवर्नमेंट मिला है तो मैं आगे बात बताऊंगा कि इसके बाद क्या होगा, ठीक है। तीसरे ऐसे बच्चे जिनका कि अपग्रेड हुआ है, यानी कि Round 3 में जो मिला था उससे अपग्रेड होकर के अब कुछ और मिल गया है, तो वही सेम है, प्राइवेट अगर मिला हुआ है तो ऑटो फ्रीज आपका ऑलरेडी हो चुका है, चाहे जितनी बच्चे सबका ऑटो फ्रीज हो गया है, अब वो आगे कुछ नहीं पार्टिसिपेट कर पाएंगे। गवर्नमेंट का मैं अभी बताने वाला हूं। फोर्थ, ऐसे बच्चे हैं जिनको अभी तक भी सीट नहीं मिली है, तो उनकी मैं आगे बात कर रहा हूं कि उन्हें क्या करना होगा, ठीक है। तो चारों सिनेरियो समझ आ गए कि कैसे क्या है, ठीक है। इसके बाद जाकर के देखो, आप बच्चों के दिमाग में आया कि जितने बच्चों को भी अभी तक सीट मिली हुई है, फर्स्ट टाइम मिली या फिर उसके बाद जाकर के अपग्रेड हुआ नहीं हुआ, जो भी है, ठीक है, अगर आपको सीट मिली हो तो अब जाकर के आपको Physical Reporting करनी है। सारे बच्चों को, जितने भी है सारे बच्चों को Physical Reporting करनी है। उनतीस से लेकर के तीस तक हमारा Physical Reporting होने वाला है, उनतीस से तीस। तो आपको क्या करना है, बिल्कुल सुबह सुबह पहुंच जाना है, जिससे कि आप ज्यादा लाइन में वेट ना करो, क्योंकि होता क्या है कि वहां अगर बहुत ज्यादा बच्चे पहुंच जाते हैं तो रश का माहौल हो जाता है और उसके बाद जाकर के आपको दिक्कत होगी, फिर आपको शाम हो जाएगा, फिर आपको रहना पड़ जाएगा एक दिन उस जगह पे, ये सब दिक्कत का सामना करना पड़ जाता है। अगर आप आसपास रह रहे हो तब तो अपने घर चले जाओगे, वरना दूर से आओगे, ज्यादातर बच्चे दूर से आएंगे, फिर उनको दिक्कत होगी। समझ आ गया? तो आपको थोड़ा जल्दी पहुंचना है, सुबह मैं कहूंगा कि नौ बजे पहुंच जाओ तो बेस्ट रहता है, कि जिससे आप सबसे आगे रहोगे, ठीक है। तो ये चीज हो गई। Physical Reporting के टाइम आपको क्या होगा कि डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होने वाली है, ठीक है, और उसकी वीडियो ऑलरेडी अभी लेटेस्ट वीडियो भी हमने डाली है, वो जाकर के आप लोग चेकआउट कर सकते हो कि Physical Reporting के टाइम क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, और जितने भी डॉक्यूमेंट्स है सारे ओरिजिनल रखना, ठीक है, ये चीज मैं अभी से बता दे रहा हूं। और सबकी चार फोटोकॉपी करा लेना, ये मैं अभी पहले से बता दे रहा हूं। देखो, हो सकता है आपको हर जगह दो ही मांगा जाए, तीन ही सेट मांगा जाए, लेकिन हमें एक्स्ट्रा लेके चलना है कि कुछ खो जाता है तो हमें कुछ और ना करना पड़े। तो सारे बच्चे जिनको सीट मिली हुई है उनको Physical Reporting उनतीस से तीस के बीच में करनी है।
अब जाकर के देखो प्राइवेट वाले बच्चों का यहीं पे खत्म हो गया, सीट वीट मिल गई तो खत्म हो गया, आप, आप आगे कुछ नहीं कर सकते अगर आप प्राइवेट में एडमिशन ले चुके हैं। आपका जो है एडमिशन कंफर्म हो गया, वहां की जो फी पेमेंट है, ठीक है, वहां कॉलेज की जो फीस है वो आपको पे करनी पड़ेगी कॉलेज से बात करके। और उसमें क्या होगा कि आपने ट्वेंटी थाउजेंड पे कर रखा है तो अगर कॉलेज की फीस एक लाख तीस हजार है तो उसमें बीस हजार कम कर दिया जाएगा, आपको एक लाख दस हजार ही रुपए पे करना पड़ेगा। ठीक है, समझ आ गया Physical Reporting किस तरीके से रहने वाली है। तो ये चीज तो हमें कंफर्म हो गई। अब इसके बाद बच्चे आते हैं जो कि यार गवर्नमेंट कॉलेज जिन्हें मिला हुआ है, उनको क्या करना होगा। तो देखो आपके लिए होता है एक Round 5, जिसे कि हम इंटरनल स्लाइडिंग राउंड कह सकते हैं, जो कि बस गवर्नमेंट कॉलेज के लिए होता है। उसके लिए जो आपका ऑनलाइन विलिंगनेस सबमिट करना होगा वो 30 से लेकर 2 तारीख के बीच में आप लोग विलिंगनेस सबमिट कर सकते हैं। ठीक है, जिन्होंने फिजिकली रिपोर्ट कर दिया है, आपको मैंने बता दिया सबको ही रिपोर्ट करना है, चाहे गवर्नमेंट मिला हो कुछ भी मिला हो, रिपोर्टिंग जरूर करनी है आपको, ठीक है ना। तो आपको 30 से 2 के बीच में विलिंगनेस सबमिट करना है। इसका जो अलॉटमेंट है इंटरनल स्लाइडिंग राउंड का वो 3 तारीख को आपके पोर्टल में शो हो जाएगा। इसमें क्या होता है, सेम कॉलेज के अंदर बस ब्रांच अपग्रेड होती है। मान लो आपको उस कॉलेज के अंदर मैकेनिकल मिली थी तो ऊपर अपग्रेड होकर के मान लो इलेक्ट्रिकल मिल जाएगी, तो बहुत ज्यादा अपग्रेड भी हो जाता है, क्योंकि वो क्या चाहते हैं कि जो भी आपकी सीट्स बची हुई थी उनकी ऊपर वाली ब्रांचेस तो उनको फिल कर देते हैं कि नीचे से ऊपर वाली ब्रांच में बच्चे का अपग्रेड हो जाए। ठीक है, तो गवर्नमेंट वाले बच्चों के लिए यहां तक रहेगा। उसके बाद तो यहां तक आपको सब बच्चों को समझ आ गया होगा कि जिनको भी सीट मिली है उन्हें क्या करना हो, चाहे गवर्नमेंट मिला हो चाहे प्राइवेट मिला हो। अब जाकर के हमारा आ जाता है स्पेशल राउंड। ठीक है, वो किन बच्चों के लिए होता है थोड़ा सा बस बता देता हूं, क्योंकि इसके लिए डेडिकेटेड वीडियो हमारी अगले दिन आ रही है, यानी कि कल आ रही है हमारी वीडियो, इसके लिए डेडिकेटेड पूरी वीडियो रहने वाली है। तो देखो स्पेशल राउंड में बेसिकली वही बच्चे बस पार्टिसिपेट कर सकते हैं जिनको कि अभी तक भी कोई सीट नहीं मिला है, चाहे प्राइवेट में हो या गवर्नमेंट या किसी कारणवश वो Physical Reporting नहीं कर पाए, कुछ हो गया उसको सीट वीट नहीं मिली, कुछ दिक्कत है तो वो नहीं कर पाए, वही बच्चे कर सकते हैं। या दूसरे जिन्होंने अभी तक भी UPTU का नाम नहीं सुना था वो बच्चे भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जो उसका सीट वैकेंसी क्या क्या सीट्स बची बची हैं वो भी आपका 3 तारीख को लगभग शो हो जाएगा। और इसमें क्या है कि गवर्नमेंट कॉलेज ही बस होते हैं, प्राइवेट खत्म हो जाता है, बस गवर्नमेंट कॉलेज की ब्रांचेस बचती हैं। पिछले साल तक नीचे की ही ज्यादातर ब्रांचेस थी, इस साल देखो हो सकता है ज्यादा वेकेंट हो क्योंकि इस साल लेट हो गया था, तो ऊपर की भी ब्रांचेस होने का बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि ऊपर की ब्रांचेस भी हमें देखने को मिल जाएगी। इसलिए जितने भी बच्चे स्पॉट वाले हैं उनके लिए मैं एक चीज बताना चाहूंगा कि जितने बच्चे भी अगर आप देख रहे हो आपको हाँ स्पॉट राउंड में पार्टिसिपेट करना है तो you can join our counselling support, क्योंकि अब ये एक तरीके से लास्ट मौका है, स्पेशल राउंड का लास्ट मौका है, इसके बाद कोई हमें मौका नहीं मिलने वाला। तो इसमें आपको अच्छे से चॉइस फिलिंग करना पड़ेगा। ठीक है, इसका भी जो हमारा रजिस्ट्रेशन है वो आपका 4 से 6 के बीच में होने वाला है, इसकी चॉइस फिलिंग भी 4 से लेकर 7 तारीख के बीच में होगी, सीट अलॉटमेंट भी हमारा आ जाएगा 9 तारीख को। ठीक है, तो इसकी Physical Reporting 10 से 11 के बीच में। तो ये स्केड्यूल तो सब देख रहे होंगे, बट वही है कि अगर इसकी चॉइस फिलिंग जो होगी वो अगर अच्छे से नहीं करी तो फिर से कॉलेज कुछ नहीं मिलेगा और ये तरीके से लास्ट राउंड है, ठीक है। तो अगर आपको कराना है बेस्ट चॉइस फिलिंग तो हमारा COUNSELLING SUPPORT ज्वाइन कर सकते हो। इस COUNSELLING SUPPORT के अंदर हमारे पास मेंटर्स हैं जो कि आपको अलॉट किए जाएंगे, ठीक है। और मेंटर्स को अलॉट करने के बाद आपकी जिस दिन चॉइस फिलिंग होगी वो मेंटर्स खुद से फिल कर देंगे, जो भी हमारी सीट्स वेकेंट है उसके लिए पूरी चॉइस फिलिंग वो खुद से कर देंगे। साथ ही साथ आपके जो भी डाउट्स है सब कुछ क्लियर करेंगे और कॉलेज तक पूरा साथ देंगे, चाहे आपको डॉक्यूमेंट के रिलेटेड डाउट हो, कब Physical Reporting में जाके क्या करना है क्या नहीं करना, हर एक चीज जो हमारे साथ रहने वाले बच्चे उनको हर एक चीज प्रोवाइड की जाती है। तो आप किस चीज का वेट कर रहे हो, जाकर COUNSELLING SUPPORT ज्वाइन करो at an very affordable cost, जो कि यार बस वन फोर डबल नाइन यानी कि पंद्रह सौ रुपए में आपको करवा रहे हैं। आपको पंद्रह सौ में लगभग आपको गारंटी है कि गवर्नमेंट कॉलेज में मिल ही जाएगा। तो ध्यान से जाकर COUNSELLING SUPPORT ज्वाइन कर लेना। और स्पेशल राउंड की पूरी वीडियो कल आ रही है तो आप लोग ज्वाइन करके रख सकते हो, तब तो हमारे साथ जुड़ जाओगे, नहीं तो वेट कर लो फिर कल का, फिर ज्वाइन कर सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है। और हाँ, लास्ट में एक और चीज बता देता हूं कि जो बच्चे Physical Reporting नहीं करने वाले हैं उनकी सीट चली जाएगी, ये याद रखना। बस एक ये बात मैं बताना भूल गया था, अगर आप Physical Reporting नहीं करोगे तो सीट खत्म हो जाएगी जो भी मिली हुई थी, ना ही कोई रिफंड मिलेगा, कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। तो ध्यान से Physical Reporting कर लेना। सो बस यार, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।